नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आज हम Gas Geyser की एक ऐसी फॉल्ट फाइंडिंग करेंगे जो अक्सर परेशान करती है कभी ना कभी। अभी आप देखिए आपके सामने एक Gas Geyser चल रहा है। अभी मैंने इसकी टैप खोला है, लेकिन कुछ देर चलने के बाद वो बंद हो जाता है। दोबारा से फिर मैं आपको एक बार Gas Geyser को टैप बंद करके दोबारा टैप खोलकर चलाकर दिखाना चाहता हूँ। ध्यान से आप इसकी सभी एक्टिविटीज़ को देखिएगा। सिर्फ कुछ ही सेकंड हमारा Gas Geyser का फ्लेम चलता है और एकदम से वो बंद हो जाता है। इतनी देर में हमारा पानी भी गर्म नहीं हो पाता। आप कितनी ही बार कोशिश कर लीजिए, आपको यही समस्या बार-बार आएगी। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसके जो लाइटर हैं स्टोन वाले, उनमें आपको लाइटर भी चलते हुए दिखाई देंगे, यानी कि वो स्पार्किंग करते हुए आपको दिखाई देंगे। और टैप खोलने के कुछ ही सेकंड के बाद आपकी फ्लेम बंद हो जाएगी। दोस्तों आज मैं आपको इसकी आसान सी फॉल्ट फाइंडिंग बताऊंगा, कैसे आप इस फॉल्ट को आसानी से ठीक कर सकते हैं, कैसे आप इस फॉल्ट में इसके इंडिकेटर लैंप को देखकर भी जान सकते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है। आप ध्यान से देखेंगे तो आपको महसूस होगा कि इसका जो इंडिकेटर है वो जब तक फ्लेम चलती है वो जलता रहता है। ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारा जो इंडिकेटर लैंप है वो फ्लेम जलने के बाद बंद हो जाना चाहिए, लेकिन इसमें हमारा इंडिकेटर लैंप फ्लेम जलने के बाद भी बंद नहीं होता, चलता रहता है और उसके बाद फ्लेम ही बंद हो जाती है। आप सबसे पहले वाले स्टोन को ध्यान से देखिए, इसकी वायर को मैंने निकाल रखा था और जैसे ही मैं इसकी वायर को लगाऊंगा तो आप देखेंगे कि फ्लेम हमारी लगातार चलती रहती है। दोस्तों इसका संबंध हमारे इस Gas Geyser के बंद हो जाने से है। जैसे ही मैं फ्लेम को निकालूंगा उसके कुछ ही सेकंडों में ये हमारी फ्लेम बंद हो जाएगी। जैसे ही मैं वायर को निकालूंगा फ्लेम बंद हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है दोस्तों, ये जो वायर है ये सेंसर वायर है, जिसका काम होता है कि फ्लेम जलने के बाद हमारे सर्किट बॉक्स को इंडिकेशन भेजना कि फ्लेम जल चुकी है, इसलिए लाइटर को बंद हो जाना है। लेकिन कई बार इंडिकेशन नहीं पहुंच पाता, उसके कई कारण होते हैं। कई बार हमारी ये लोहे की तार टूट जाती है। जो अभी आप लाल वाला सिरा आगे देख रहे हैं वो ज़्यादा गर्म होने से कई बार टूट जाता है, तो भी इंडिकेशन हमारे सर्किट बॉक्स तक नहीं पहुंचता। कई बार क्या होता है, इसमें लोहे की तारें होती हैं जो अभी आप देख रहे हैं, ये तारें कई बार जंग से टूट जाती हैं, तो भी हमारा इंडिकेशन सर्किट बॉक्स तक नहीं पहुंच पाता। उसके लिए आपको करना क्या है, इसके आगे वाले सिरे को थोड़ा सा काट देना है किसी भी प्लायर की सहायता से। काट कर आप दोबारा से इस वायर को इस स्टोन में लगा दीजिए, आपकी इस समस्या का समाधान हो जाएगा। अगर आपकी लोहे वाली तार टूट गई है जो स्टोन के अंदर है, तो आप ये पूरे का पूरा स्टोन का सेट बदल सकते हैं, उसके बाद भी आपकी फॉल्ट फाइंडिंग हो जाएगी। अक्सर यही दो फॉल्ट होते हैं जो हमारे इस फॉल्ट फाइंडिंग के दौरान हमें देखकर इन्हें ठीक करना होता है।
ध्यान रखिए, आपका जो इंडिकेटर है वो फ्लेम जलने के बाद बंद हो जाना चाहिए। अगर वो बंद नहीं हो पा रहा तो इसका मतलब है कि आपके Gas Geyser में कोई फंक्शन अधूरा है। तो दोस्तों, आसानी से आप इस फॉल्ट फाइंडिंग को कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो Like और Share अवश्य कर दीजिएगा। जो दोस्त नए हैं, जिन्होंने चैनल को Subscribe नहीं किया है, चैनल को Subscribe अवश्य कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को अवश्य प्रेस कीजिएगा। धन्यवाद।